नमस्कार, आज हम homemade चाट मसाले की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। बाज़ार से तो हम chaat masala ख़रीदते ही हैं, लेकिन घर पर अगर बना लिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है और टेस्टी भी होता है। chaat masala बनाने के लिए ये दो चम्मच हमने धनिया लिया है, उसको हम पैन में डालेंगे। एक चम्मच हम यहाँ पर अजवाइन डाल रहे हैं और एक चम्मच इसमें डाल रहे हैं जीरा। अब आधी चम्मच हम इसमें काली मिर्च डाल रहे हैं। काली मिर्च आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, एक चम्मच तक आप इसमें डाल सकते हैं। मसाले को अच्छी खुशबू आने तक सिम गैस पर भूनेंगे। मसालों को बिल्कुल भी जलने नहीं देना, इसीलिए इसे सिम गैस पर ही भूनना है। अगर जल जाएँगे तो chaat masala अच्छा नहीं बनेगा, तो अच्छा सी खुशबू आने तक इसे भून लेंगे। chaat masala बनाने के लिए मसालों का मेज़रमेंट एक ही चम्मच से करना है, तो परफेक्ट बनकर तैयार होगा। ये देखिए मसाला जो है भुना भुना नज़र आ रहा है, इसको अलग प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। हमने यहाँ पर दो चम्मच धनिया लिया है, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच अजवाइन और आधी चम्मच काली मिर्च ली है। आपको अगर ज़्यादा chaat masala बनाना हो, आप मसालों की मात्रा को दुगना कर लीजिए। मसालों को प्लेट में निकाल लिया है, ठंडा कर लेंगे। ये देखिए मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसमें धनिया डाल रहे हैं। सूखा हुआ धनिया है, इसको हमने अच्छे से सुखा कर लिया है। सभी मसालों को मिक्सी के जार में डाल लेंगे और पीस कर तैयार करेंगे। कुछ और तैयारियां कर लेते हैं तो दो चम्मच नमक, एक चम्मच काला नमक और दो चम्मच अमचूर पाउडर और आधी चम्मच हम इसमें टाटरी डाल रहे हैं। आप टाटरी को स्किप भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद में मिक्सी के जार में डाल देंगे। अब दोबारा से इसे बारीक पीस कर तैयार करेंगे। तो इसको हम पीस लेते हैं, खोल कर देखेंगे। ये देखिए chaat masala पीसकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। चलनी में छानने से जो मसाला पीसने से बचा होगा वो ऊपर ही रह जाएगा। चलनी में बचे हुए मसाले को आप किसी भी सब्जी में डाल सकते हैं। ये देखिए chaat masala बनकर तैयार है। इस चाट मसाले को आप किसी भी चाट के साथ, किसी भी फल के साथ या फिर ड्राई फ्रूट के साथ, किसी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको कोई पेट से जुड़ी समस्या है तो आप इसे खाना खाने के बाद आधी चम्मच गुनगुने पानी से भी खा सकते हैं। तो इसी तरह की अमेजिंग और आसान रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल का बेल आइकन बटन भी दबा दें। नमस्कार, धन्यवाद।